अगर आपको भी मेरी तरह व्रत में ज़्यादा कुकिंग करने का मन नहीं करता और कुछ हेल्दी भी खाना होता है तो आप भी बनाएं ये Iron, Calcium और Protein से लोडेड, साथ ही Fibre से भरपूर सामा पुलाव, या फिर इसे Barnyard Millet पुलाव भी कह सकते हैं। सिर्फ पाँच मिनट का काम है और आप देख सकते हैं ना इसका एक एक दाना ऐसे खिला हुआ है। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। पहले मैं ना एक चौथाई कप ले रही हूँ सामा राइस, इसे Varai या Bhagar भी बोलते हैं और इंग्लिश में इसे Barnyard Millet बोलते हैं। तो इसको मैंने ना भिगा दिया था धोकर आधे घंटे के लिए। आप चाहें तो पंद्रह मिनट भी भिगा सकते हैं। और उसके बाद मैं ना इसका एक्सेस पानी जो है ना वो निकाल रही हूँ और अब हम इसका पुलाव बनाएंगे। प्रेशर कुकर में बनाएंगे ताकि सबके लिए बहुत ईजी हो जाए। तो प्रेशर कुकर में ना एक छोटा चम्मच घी डाल दिया है मैंने और घी गर्म हो जाए तो फिर इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप के जितनी ना गाजर छोटी कटी हुई, थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाल दी है पीस के। और आप चाहें ना तो इसकी जगह आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ना आलू अवॉइड किया है अननेसेसरी कार्ब्स की वजह से। अब ये जो हमने धो के रखा था ना सामा राइस, उसको मैंने ड्रेन कर लिया था और इसका पानी निकाल के अब हम इसको अच्छे से ना इसमें डाल के भून लेंगे। ऐसा करने से ना फिर ये जो हमारे पुलाव बनेंगे ना वो आपस में एकदम स्टिकी से नहीं होंगे। इसको अच्छे से भून लिया है करीब एक से दो मिनट तक। उसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, आधा छोटा चम्मच नमक डाला है, आधा छोटा चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है, साथ ही में थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है मैंने और आधा कप मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। जितना हमने एक चौथाई कप लिया था ना सामा राइस, तो उसका जस्ट डबल, जितना भी हम क्वांटिटी लेंगे उसका डबल हमें पानी डालना है इसमें। और फिर हम इसको अच्छे से एक बार बॉयल आने देंगे। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू, मैंने आधे नींबू का रस इसमें डाल दिया है और इसको हम फिर कुक कर लेंगे दो विसल आने तक। दो विसल आते ही हम इसे बंद कर देंगे फ्लेम और इसकी ना स्टीम को रिलीज़ नहीं करना है, इसको अपने आप ही ठंडा होने देना है। हम सामा पुलाव को चेक करते हैं तो ये सामा राइस जो होते हैं ना वो भी हाई Protein है और हाई Iron होते हैं, तो जिसको एनीमिया वगैरह की प्रॉब्लम होती है ना उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल है और हार्ट पेशेंट और डायबिटीज़ के लिए तो बहुत ही अच्छे हैं। ये देखिए दाना एक एक खिला हुआ है इसका और हल्का सा ये ठंडा होगा ना तो और अच्छे से अलग अलग हो जाएगा। मैं इसमें ना थोड़ा सा एक बड़ा चम्मच रोस्टेड मूंगफली डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसमें रोस्ट करके काजू वगैरह भी डाल सकते हैं। ये पुलाव ना बहुत ही न्यूट्रिशियस है, तो इसको खाने के लिए ना व्रत की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी इसको बना के खा सकते हैं। मैं इसको एक कटोरी में ना ऐसे सेट कर रही हूँ प्रेस करते हुए, ताकि मैं इसको एक थाली में सर्व कर सकूँ। ये देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.